दोस्तों, अक्षय कुमार जो कि बॉलीवुड इंडस्ट्री के काफ़ी प्रसिद्ध एक्टर हैं, उनका परफॉर्मेंस इन दिनों काफ़ी मुश्किल दौर से गुजर रहा है। लगातार साल 2016 से 19 तक उन्होंने काफ़ी अच्छा सफ़र तय किया, लगातार बॉक्स ऑफिस पर हिट फिल्में दी इंडियन सिनेमा को, लेकिन कोविड के बाद उनका करियर जो है थोड़ा मुश्किल में पड़ गया है। पोस्ट कोविड में तो उनकी तकरीबन उसके बाद नौ फिल्में रिलीज हुई, जिसमें लगातार छः तो फ्लॉप ही चली गई थी। जैसे बेल बॉटम रिलीज हुई थी, बच्चन पांडे रिलीज हुई, सम्राट पृथ्वीराज रिलीज हुआ, रक्षाबंधन, सेल्फी, मिशन रानीगंज, ये सभी फिल्में रिलीज हुई, फ्लॉप चली गई बॉक्स ऑफिस पर। वैसे इन सभी फिल्मों का लेकर चलें अगर नौ फिल्मों का तो एवरेज कलेक्शन तकरीबन 78 करोड़ रुपीस है, जिसमें से कुछ फिल्में हिट भी रही हैं, जैसे कि सूर्यवंशी, ओ एम जी टू, जो कि हिट रही हैं, लेकिन फिर भी काफ़ी कलेक्शन जो हैं, जो कलेक्शंस चाहिए वो कलेक्शन जो है सभी फिल्मों से नहीं मिल पाया, जो कि अक्षय कुमार साहब के से एक्सपेक्ट किया जाता है। वैसे ट्रेड गुरु आपको पता ही होगा कोमल नाहटा, उन्होंने कहा कि अक्षय कुमार साहब का जो कैरियर है वो काफ़ी प्रभावित हुआ है। कारण है सब्जेक्ट सिलेक्शंस। उन्होंने जो सब्जेक्ट को सेलेक्ट किया वो भी सही नहीं रही काफ़ी हद तक, और काफ़ी देखा जाए तो उनके फिल्मों, ज़्यादा फिल्मों करने की वजह से जो एक्सपोजर्स हैं, जी हाँ, इस फिल्मों को जो एक्सपोजर्स चाहिए या जो फिल्म चाहिए उस फिल्मों का उस लेवल का कंटेंट लोगों को नहीं मिल पाया है। हिंदी फिल्म ऑडियंस अपने हीरोज को एक नेचुरल परसीव करना चाहती है, एक नेचुरल तरीके से उन्हें देखना चाहती है। अक्षय कुमार का जो ओवरडोज रहा फिल्म का, एकदम back to back back to back फिल्में उन्होंने करते गए, लेकिन जो फिल्म चाहिए था, जो फिल्म में कंटेंट चाहिए था वो दम नहीं था, जिसकी वजह से जो है ऑडियंस काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट हो गई। और लगातार इस तरह से आने से जो फिल्में अच्छी भी हैं कुछ हद तक, वो फिल्में भी अब अक्षय कुमार साहब की नहीं चल पा रही है। हाँ, ये कह सकते हैं कि उनका जो कैरियर है अभी ख़त्म नहीं हुआ है, लेकिन उनका एक जो लाइफ का जो पैच है, जो रास्ता है, वो काफ़ी रॉस पैच कह सकते हैं, बहुत ही ख़राब ट्रैक से गुजर रहा है। अक्षय कुमार ने अपनी फिल्म के बॉक्स ऑफिस पर फेल्योर के बारे में भी कहा है कि अगर एक फिल्म हिट नहीं होती है तो ये उनके लिए एक इंडिकेशन है कि ऑडियंस उनसे कनेक्ट नहीं कर पा रही है। जब इतनी बातों का उनको समझ है, उसके बाद भी उनकी फिल्में नहीं चल पा रही हैं, तो कहीं न कहीं देखा जाए तो उनके लिए काफ़ी मुश्किल दौर है और उन्हें अपने आप में बदलाव लाने की ज़रूरत है। जी हाँ, ये ट्रेड गुरु कोमल नाहटा और कुछ बड़े एक्सपर्ट्स का कहना है। वैसे देखा जाए तो अक्षय कुमार साहब जो हैं इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म के लिए लगातार वो कोशिश कर रहे हैं कि लोगों को अच्छी से अच्छी फिल्म दें, अच्छे से अच्छे वो प्रमोशंस कभी करते हैं अपनी फिल्मों को लेकर, लेकिन लगातार उनका जो चार्म है वो खत्म होता जा रहा है।
और वो लगातार अपनी चाम को वापस लाने की कोशिश भी कर रहे हैं। BadeMiyanChoteMiyan हाल ही में रिलीज हुई, कुछ हद तक वो फिल्म जो है सही भी थी, एटलीस्ट 6.1 रेटिंग तक आईएमडीबी ने रेट भी किया था। पब्लिक जो है सो फिल्म को ये कह सकते हैं कि आप वन टाइम वॉच तो कर ही सकते हैं, इस तरह से रेट किया था। लेकिन फिर भी वो फिल्म नहीं चल पाई। कारण क्या है कि बैक टू बैक उन्होंने इस तरह से फिल्में लगातार भरमार कर दी और इस तरह से उन्होंने दिया जिसमें कंटेंट में दम नहीं मिला, उस, उसकी वजह से कहीं ना कहीं Akshay Kumar साहब की लगातार फिल्में फ्लॉप चली गई। वैसे देखा जाए तो आप इस बारे में क्या सोचते हैं? Akshay Kumar साहब पर जो कैरियर पर इस तरह से जो ब्रेक लगा है, इस पर आपको क्या लगता है Akshay Kumar साहब को इसमें क्या बदलाव लाना चाहिए और उनको अपने लाइफ को वापस से ट्रैक पर लाने के लिए? नीचे कमेंट्स में अपने रिएक्शन जरूर दीजिए। मिलते हैं रिपोर्ट में जो कि होगा आपके लिए काफी खास।